अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप लोग? सब ठीक हैं? चलें तो हम देखते हैं आज BOOK 14 है हमारा टेस्ट वन और सेक्शन टू है आप देख रहे हैं सेक्शन टू है हमारे पास और question twenty five four fifteen to twenty seven college car parking policy staff ठीक है जी। तो ये हमारे पास जो है आज का है टॉपिक। तो देखते हैं जी हमारे पास जो क्वेश्चंस हैं वो क्या है। क्वेश्चन है हमारे पास, देख लें, no more than three words, no more than three words आपने लिखने हैं, ठीक है। तो write your answer the following question, write your answer in boxes fifteen to twenty. यहाँ पे आपने बॉक्सेस में लिखने हैं जब इम्तहान में बैठे हूँ, लेकिन चूँकि यहाँ पे प्रैक्टिस है तो आपने क्वेश्चन के सामने ही आपने लिख देने हैं। चलिए तो हम देखते हैं where where can you buy parking permits at the college. College में आप कहाँ से पार्किंग परमिट जो है वो ख़रीद सकते हैं, ठीक है जी। तो हम देखते हैं जी हम कहाँ से ख़रीद सकते हैं पार्किंग परमिट जी। आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखें आपकी जो इंट्यूशन है वो भी काम करती होनी चाहिए, ठीक है। आप एक्टिव हों, आप कीवर्ड्स को जल्दी फाइंड करने के आदी हों। बात दरअसल ये है कि आप हर सूरत एक्टिव हों, ठीक है, तो आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। Parking permits, staff permits are required to park a motor vehicle. ये देखें स्टाफ की भी बात कर रहा है, यहाँ पे भी स्टाफ की बात कर रहा है। Required to park a motor vehicle other than motorcycle parked in the cycle bays. Bays आपने देखा ही होगा, अक्सर कार पार्किंग्स में कुछ जगह जगह बनाई होती हैं, ठीक है, उनको कहते हैं। On campus between eight thirty A M and four thirty Monday on Friday during term time. Annual permits can be purchased. ये देखिए annual पर परमिट्स कैन बी परचेज्ड, खरीदे जा सकते हैं कहाँ से? फ्रॉम हॉस्पिटैलिटी डिपार्टमेंट। अगर आप ये खरीदे जा सकते हैं एनुअल परमिट्स, यहाँ पे देख लें where can you buy parking permits, ठीक है जी, कहाँ से खरीद सकते हैं? तो हॉस्पिटैलिटी डिपार्टमेंट। इंतहाई आसान सा है, हॉस्पिटैलिटी, पी टैलिटी, आपके जो है स्पेलिंग ठीक होनी चाहिए, department, P A R T depart M E N T जी। तो नेक्स्ट है हमारे पास विच डॉक्यूमेंट। ये देखिए विच डॉक्यूमेंट, कौन सा डॉक्यूमेंट बताता है dates of term time, date of term time, कौन सा document date of term times के बारे में बताता है। तो देखते हैं जी कौन सा डॉक्यूमेंट हमें बताता है। यहाँ पे all permits tickets must be clearly displayed in the wind screen of vehicles during the date of term time. ये देखें डेट ऑफ टर्म टाइम आ गया है ना आपका, ठीक है। ऑल परमिट्स और टिकट्स जो हैं वो क्लियरली डिस्प्ले होनी चाहिए। विंड स्क्रीन आपने देखा है गाड़ी की विंड स्क्रीन है वहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है जी।
Wind screen of vehicles during the dates of term times, date of term times के दौरान, एज पब्लिश्ड इन, जैसे कि बताया गया है। किस में बताया गया है जी? In the academic calendar, academic calendar में बताया गया है, पब्लिश किया गया है। अगर यहाँ पे देखेंगे तो कहता है which document shows the dates of term time, which document shows publish, कौन सा डॉक्यूमेंट बताता है, बताता है, दिखाता है, shows publish the date of term times, तो कौन सा दिखा रहा है जी? आप देख लें यहाँ पे ज़रा, ये देखें एज पब्लिश जैसे कि दिखाता है किस में, इन द एकेडमिक कैलेंडर, किस में दिखाता है जी? एकेडमिक कैलेंडर, तालीमी कैलेंडर जो है उसमें ये है, ठीक है। तो इसके सामने आप एकेडमिक कैलेंडर लिख दें। <clears throat> आपने स्पेलिंग्स का खसूसी ख्याल रखना है, ठीक है। समटाइम्स ऐसे होता है कि आप लोग आंसर तो ढूंढ लेते हैं, लेकिन आप जब इसको ट्रांसफ़र करते हैं आंसर शीट पे तो वो आप स्पेलिंग्स रॉन्ग, गलत लिख देते हैं। What is the start date? Start date annual parking permit, जो सालाना पार्किंग परमिट्स हैं उनकी जो स्टार्टिंग डेट क्या होती है, ठीक है जी। देख लें डेट्स ये लिखी हुई हैं, डेट्स आप देखें, ये देखें। Please inform the service administration of any changes to registration details on telephone extension 40। Annual car parking permits, ये देखें, annual car parking permits can be purchased from 20 September, 20 सितंबर से आप खरीद सकते हैं, and are valid for one academic years, और एक तालीमी साल के लिए ये वैलिड होते हैं, जायज़ होते हैं। कब से कब तक? From first October to thirtieth June. ये वैलिड कब से होते हैं, स्टार्ट कब से होता है? फर्स्ट अक्टूबर से। आप देख लें यहाँ पे, ये देखिएगा, कहता है what is the start date, तो स्टार्ट डेट क्या है? फर्स्ट ऑफ अक्टूबर है, ठीक है। एनुअल पार्किंग परमिट की ये यहाँ पे आप फर्स्ट अक्टूबर लिखेंगे, O C T O B E R. ये थोड़ा सा देख लीजिएगा, ये थोड़ा सा ऊपर लिखा गया है, इसको पहले का देख लें, ये पहले फिफ्टीन का और ये आप सिक्सटीन का देख लीजिएगा, ठीक है। ये मैंने इसको एरो के साथ भी कर दिया है, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर लिखा गया। नेक्स्ट है हमारे पास हु इज़ रिस्पॉन्सिबल, ये देख लें, who is responsible for giving out parking fines. यहाँ पे अब पार्किंग फाइन्स की बात हो रही है। पार्किंग फाइन देने का कौन जिम्मेदार है? If you park in the wrong place, अगर आप गलत पार्किंग कर लेते हैं तो कौन जिम्मेदार है, ठीक है। अब ये देख लें, आपको वाज़ेह नज़र आ जाएगा कि यहाँ पे इन्फोर्समेंट है, किसी चीज़ का नफाज हो रहा है, ठीक है। अब देखें, the nominated contractor will issue fixed penalty charge.
फिक्स्ड पेनल्टी चार्ज, ये जुर्माना है आपका। तो कौन इशू करता है? नॉमिनेटेड कॉन्ट्रैक्टर करता है। ये देख लें, नॉमिनेटेड कॉन्ट्रैक्टेड will issue, वो जारी करता है। फिक्स्ड पेनल्टी मुकर्ररा जो जुर्माने के चार्जेस हैं वो करता है। तो कौन करता है जी? इशू करता है नॉमिनेटेड कॉन्ट्रैक्टर, ठीक है। तो आप इंतहाई आसान तरीके से अगर आप करेंगे तो आपको समझ आ जाएगी, ठीक है जी। नॉमिनेटेड कॉन्ट्रैक्टर, नॉमिनेटेड कॉन्ट्रैक्टर, ये लें <clears throat> कॉन्ट्रैक्टर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास, आप देख लें, what do visitors, what do visitors need to show when parking. जब विजिटर्स को पार्क करनी पड़ती है गाड़ी तो उनको क्या दिखाना पड़ता है, ठीक है। आप स्ट्रेट फॉरवर्ड इसमें विजिटर पे जाएं, ये देखिएगा विजिटर्स हैं, विजिटर्स, ठीक है। ये देखिए visitor, the college welcomes visitor, college जो है वो विजिटर्स को वेलकम कहता है, एंड प्रोवाइड्स पार्किंग अरेंजमेंट्स, और पार्किंग अरेंजमेंट्स जो है उनको देता है थ्रू प्री अरेंज्ड परमिट्स। किसके ज़रिए? प्री अरेंज्ड परमिट्स के ज़रिए, पहले से जो उन्होंने परमिट्स अरेंज किए होते हैं उसके ज़रिए। Which must be displayed in the vehicle, वो हर सूरत डिस्प्ले होने चाहिए, कहाँ पे? व्हीकल पे, वो उनको दिखाने होंगे, ठीक है। Please contact the hospitality department for further information on open days section. तो उनको दिखाने क्या होंगे जी, ये देख लें, जो विजिटर्स हैं वेलकम विजिटर्स एंड प्रोवाइड, उनको देने होंगे, ठीक है जी, देते हैं, ठीक है। और COLLEGE देता है उनको पार्किंग परमिट्स भी देता है through pre arranged permits, pre arrange permits के ज़रिए उनको इसको डिस्प्ले करना होता है। तो आप देख लें यहाँ पे कि what do visitors need to show when parking, तो पार्किंग पे उन्होंने शो करने होते हैं परमिट्स, ठीक है जी। नेक्स्ट है हमारे पास where can the nursery pickup point be found, ठीक है जी, कहाँ से नर्सरी पिकअप पॉइंट जो है, ये देखिए वेयर का मतलब ही किसी ना किसी जगह के बारे में वो पूछता है कि कौन सी जगह है ये, इसके बारे में बताएं, ठीक है। तो पिकअप भी है, नर्सरी भी है, और वो जगह जो है वो कहाँ है, ठीक है। आप देखें यहाँ पे ज़रा ये short up, short term drop off pickup provision है। There will be two short term drop off and pickup, दो टर्म्स हैं जी, स्पेसेस, ये देखें यूज़र्स के लिए, ड्रॉप ऑफ के लिए और पिकअप के लिए, यूज़र्स फॉर नर्सरी, ये देखें दो हैं, शॉर्ट टर्म्स हैं हमारे पास, लेकिन जगह का नाम नहीं बताया। With a maximum ten minutes waiting time allowed, और टेन मिनट्स होगा आपको वक्त, वक्त की इजाज़त होगी कि आप उसका इंतज़ार कर सकते हैं। These are located, ये देखें ये वाक्य हैं, ये अब जगह का जिक्र करेगा, आउटसाइड कॉनकॉर्डे बिल्डिंग, ये देखें they are located, और ये जगह वाक़ हैं। ये आपको ये वर्ड बताता है कि ये किसी न किसी जगह का वो जिक्र करेगा, आउटसाइड कॉनकॉर्डे बिल्डिंग। तो कॉनकॉर्डे बिल्डिंग जो है वो आपका आंसर होगा यहाँ पे, Concorde B U I L D I N G building, ठीक है जी। <clears throat> ये हमारे पास था फर्स्ट सेक्शन। हम चलते हैं सेकंड सेक्शन की तरफ। तो सेकंड है MATERNITY BENEFITS। हम देख लें MATERNITY BENEFITS हैं हमारे पास ये वाले, ठीक है। क्वेश्चंस हैं हमारे पास MATERNITY BENEFITS जी। तो क्वेश्चन है हमारे पास 21 टू 27। हम देखते हैं जी हमारे जो, अ, क्वेश्चंस हैं वो कौन से हैं। या कहता है no more than 2 words, आपने इंस्ट्रक्शन को हर सूरत फॉलो करना है, जो भी इंस्ट्रक्शंस होंगी उनको फॉलो करना है, ठीक है। अब answer in the boxes, boxes as I have already told you that no need to write down your answer in boxes here in the practice test, but you are strictly, uh, obliged to write down your answers on your answer sheet in the exam hall. Okay, so let's, uh, move ahead. Uh, these are the questions from 21 to 27. You can see these are the questions. Okay, the first one is, what is the minimum period, minimum period you must have worked for an employer in order to be eligible for SPM. SPM, ठीक है, कम से कम कितना अरसा है आपको ज़रूर एक एम्प्लॉयर के पास काम करना चाहिए था ताकि आप SPM के अहल हो जाते हैं, ठीक है जी। SPM है क्या हमारे पास, ये देख लें SPM क्या है, ठीक है, ये देखिए SPM, ठीक है जी, सैचुरेटरी, स्टैट्यूटरी MATERNITY पे, ये स्टैट्यूटरी MATERNITY पे है, ठीक है, वक्ती आपको जो MATERNITY पे हो सकती है, ठीक है जी। और जब आप, अ, कोई, अ, फीमेल जो प्रेग्नेंट है तो उसके लिए उसको वक्ती तौर पर जो पे मिलती है छुट्टियों के दौरान, तो वो उसको स्टैट्यूटरी MATERNITY पे कहता है। तो चलें गो टू गो थ्रू करते हैं जी। हमने जो पहला पढ़ा है वो क्या है, आप देखें ज़रा, what is the minimum period, minimum period क्या है, you must pay, ठीक है, you must pay, आप देख लें, must have worked for an employer in order to, in order to be eligible for SPM, ठीक है जी। तो आप देखें ज़रा इसमें कौन सा है, ठीक है, मिनिमम पीरियड है, तो हम इसको गो थ्रू करते हैं SPM को। यहाँ पे देखें S P M. आप देख रहे हैं तो जाना भी आपने एस पी एम पे ही है। आप अगर देखें तो यहाँ पे कहीं कोई पीरियड ऊपर तो यहाँ पे कोई जिक्र नहीं आ रहा, तो चलें you are entitled to S P M, आप एस पी एम के अहल हैं if you have been employed by the same company for at least twenty six weeks, ठीक है जी। तो आप देखें you are entitled to S P M, आप एस पी एम के अहल हैं एस एम पी के, ठीक है जी। अगर आपने वहाँ नौकरी की है उसी कंपनी में, ठीक है, एक ही एम्प्लॉयर में, कितनी देर का, for at least twenty six weeks, कम अज़ कम ट्वेंटी सिक्स वीक्स के लिए, ठीक है। तो अब देख लें ट्वेंटी सिक्स वीक्स के लिए आपने की है, <clears throat> ठीक है, तो उसमें ये भी वो कहता है कि you are entitled, आप अहल हैं, तो ट्वेंटी सिक्स वीक्स हैं, ये लें आप ट्वेंटी सिक्स वीक्स यहाँ पे मेंशन करें। नेक्स्ट है हमारे पास for how long is S P M payable every week, यहाँ पे एवरी वीक की बात करता है, कितनी देर तक एस पी एम जो है वो पेएबल होगा हर वीक एज परसेंटेज। अब परसेंटेज की बात करेगा, ये याद रखिएगा, your average weekly earning, ये सारी चीज़ें जो हैं आप जहन में रखिएगा कि कितनी अरसे के लिए एस पी एम पेएबल होता है हर हफ्ते, हर हफ्ते में कितनी परसेंटेज होगी of your average weekly earning, आपकी एवरेज जो औसत हफ्तावार आमदन है उसकी कितनी परसेंटेज होगी। अब देख लें जी यहाँ पे ज़रा कि कितनी परसेंटेज होगी। अब ये देखिए परसेंटेज की बात कर रहा है तो कर रहा है ना जी, ठीक है। तो अब देखें ज़रा यहाँ पे, you must be earning, you must be earning an average of at least eighty seven per week before tax, ये टैक्स से पहले की बात वो कर रहा है, ठीक है जी। तो आप देख लेते हैं कि the amount you get depends on how much you earn, the amount you get, ये आपकी जो एस पी एम की शक्ल में जो आपको अमाउंट मिलेगी वो इस बात पर इन्हिसार करती है कि आप कितना कमाते हैं। फॉर सिक्स वीक, छः हफ्तों के लिए you will receive ninety percent, छः हफ्तों के लिए आपको नाइन्टी परसेंट मिलेगा of your average weekly earning. Average weekly earning आप देख रहे हैं ना, एवरेज वीकली अर्निंग। अच्छा, then ये weekly earning, then you will receive one point, ठीक है जी, ट्वेल्व, देखिए ट्वेल्व, अच्छा week per week for the remaining था। अब यहाँ से देखें आप ये वाला, the amount you get depends on how much you earn, ये अभी हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। ये जो अमाउंट है ये डिपेंड करती है कि आप कमाते कितना है। ये देखें, for how long is S P M payable every week, her week, और फिर as a percentage of your average weekly earning, weekly earning for how long, इसका मतलब कितना अरसा, तो आपके लिए जवाब कोई ना कोई अरसे के वक्त के लिए होगा, ठीक है जी। कितने अरसे के लिए अब जो है वो एस पी एम पेएबल होगा, आपको पे करेगा हर हफ्ते, ठीक है, हर हफ्ते कितने अरसे के लिए, percentage of your weekly earning है। तो आप देख लें यहाँ पे ज़रा, वो कहता है for six weeks you will receive ninety percent of your weekly earning. तो कितने हफ्ते के लिए, फॉर सिक्स वीक्स, ठीक है जी। तो आपने सिक्स वीक्स जो है मेंशन करना है, सिक्स वीक्स, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास व्हाट सम। अब सम है तो यहाँ पे वो किसी रकम की बात करता है, पैसे की बात करता है, is payable, dollars में हो सकती है, यूरो में हो सकती है, पाउंड्स में हो सकती है। What is, what sum is payable every week as the second part, second part of S P M entitlement. Second part में आप S P S M P entitlement में, ठीक है जी, कितनी रकम आप हर हफ्ते हासिल कर सकते हैं। तो देखिए जी, आप ये देख लें ज़रा। अच्छा, ये देखिए इंतहाई है, पहले तो आपने हर हफ्ते ये बात की है, फिर कहता है then, फिर इसके बाद you will receive, कितनी रकम हासिल करेंगे एवरी वीक, पर वीक। आप देखें then you will receive, अब ये देखें, फिर कहता है what sum is payable every week as second part, then ये सेकंड पार्ट है, then अब ये देख लें यहाँ पे, then you will receive one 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 two point seven per week, ठीक है। तो ये देख लें ज़रा, सेकंड पार्ट जो है, सेकंड पार्ट what सम, कितनी रकम जो है वो आप होंगे सेकंड, जो सेकंड पार्ट में, तो आप देख रहे हैं सेकंड पार्ट में जो है हमारे पास ये रकम है। Then you will receive one one two, एक सौ बारह इशारिया पचहत्तर पाउंड्स, ठीक है, एक सौ बारह इशारिया पचहत्तर पाउंड आप इसके सामने लिखेंगे, एक सौ बारह पचहत्तर। अगर पाउंड है तो पाउंड ज़रूर लिखें, ठीक है जी। अगर आपके पास डॉलर है तो डॉलर ज़रूर लिखें, ठीक है, ये ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास what is maximum length of time M A is payable. पहले था एस पी एम, ठीक है जी, पहले था हमारे पास एस एम पी, अब वो एम ए की बात करता है, ठीक है, maternity अलाउंस की बात करता है, ठीक है। अब देखते हैं जी maternity, what is the maximum length, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम ड्यूरेशन क्या कौन सा है एम ए is payable, जब एम ए जो है वो आपको पैसे देगा उस ड्यूरेशन के दौरान, ठीक है जी। मैक्सिमम लेंथ देखते हैं, ये देखें एम ए maternity allowance है, <clears throat> ठीक है जी। तो हम देखते हैं जी कि कौन सा जो है वो अलाउंस है हमारे पास, कितनी देर के लिए वो आपको देता है।
हाँ जी, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप इसको गो थ्रू भी कर ले तो आपको लग रहा है कि जैसे 26 है, 39 है, 26 है, 90% है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे कोई ज़्यादा चांसेस हैं, तो आपने गेस भी ज़रूर इन चीज़ों को करना है, ठीक है। You may be entitled to maternity allowance if you have been employed और self employed for at least twenty, at least कम से कम की बात करता है वो, वहाँ पे वो कहता है मैक्सिमम पीरियड के लिए, ठीक है। In the 26 weeks before you are due to give birth, ठीक है, 66 हफ्तों में से 26 हफ्ते कम से कम आप, अ, एम्प्लॉयड हूँ या सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ तो फिर आप इसके इंटाइटल बनते हैं MATERNITY ALLOWANCE के, 66 घंटों में से 26। अच्छा, you do not have to work for the same employer for those 26, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि 26 घंटों, 26 हफ्तों में एक ही एम्प्लॉयर के पास आप काम करें। You also do not have to work full weeks, पूरे हफ्ते भी नहीं काम कर सक करना आपने, ठीक है जी, during the same period. Maternity allowance can be paid for up to 20, ये देखिए maternity allowance can be paid for up to 39 weeks and is either paid at the same standard as the S M P, और एस एम पी के स्टैंडर्ड के मुताबिक दिया जाएगा और 39 हफ्तों के लिए दिया जाएगा, ये मैक्सिमम दे रहा है, ठीक है। और 90% of your average weekly you will receive which amount is the lower, ठीक है। यहाँ पे आप देखें 39 जो है वो वीक्स है, मैक्सिमम जो 39 वीक्स है, ठीक है जी। नेक्स्ट है वेयर, ये देखें फिर वेयर कहाँ, किसी जगह के बारे में वो कहें पूछेगा। Where can M A forms the obtained, ठीक है जी, M A forms obtained, obtained, ये एम ए फॉर्म जो है MATERNITY ALLOWANCE के फॉर्म्स जो हैं वो कहाँ से मिलेंगे, कहाँ से मिलते हैं जी, आप देखें ज़रा यहाँ पे weekly you will receive whichever amount is the lower you can find, ये देखें MATERNITY ALLOWANCE forms, ठीक है, आप MATERNITY ALLOWANCE form जो है वो हासिल कर सकते हैं एट एंटीनेटल क्लिनिक, ये है एंटीनेटल क्लिनिक्स, ठीक है, यहाँ से आपको मिलेंगे। तो आपने यही लिखना है जी एंटीनेटल, ठीक है, A N T N T N A T A L natal clinics, पूरे clinics, C L I N I C S clinics, ठीक है जी, ठीक है जी। तो नेक्स्ट है हमारे पास इसमें 26 जो है अपार्ट फ्रॉम इनकम, इनकम के अलावा, ठीक है जी, इनकम के अलावा व्हाट एल्स इज कंसिडर्ड, और क्या चीज़ जो है उसका ख्याल रखा जाता है when assessing how much child tax credit is paid, कि कितना चाइल्ड टैक्स क्रेडिट जो है वो दिया जाता है, ठीक है जी। इनकम के अलावा किस चीज़ का ख्याल रखा जाता है जब चाइल्ड टैक्स क्रेडिट जो है वो पे किया जाता है, ठीक है। अब देखें चाइल्ड टैक्स की बात करता है तो हमारे पास चाइल्ड टैक्स भी है, ये देखिए, ठीक है।
If you if you are on a low income, ये देखें लो इनकम ओवर सिक्सटीन, ठीक है, over sixteen and are responsible for at least one child, ठीक है जी। If you are on a low income, आपकी लो इनकम है, सोलह से ऊपर उम्र है, and responsible for at least one child, और एक बच्चे के जिम्मेदार हैं, you may also be entitled to child tax credit, तो भैया आपको चाइल्ड टैक्स क्रेडिट देना पड़ेगा, ठीक ठीक है। The amount you get will depend on your personal circumstances, ये देखें पर्सनल सर्कमस्टेंसेस, ये अमाउंट जो है the amount you will get, वो जो आप पैसे हासिल करेंगे उसका इन्हिसार होगा आपके ज़ाती हालात पर एंड इनकम, इनकम का तो वो यहाँ पे जिक्र ऑलरेडी कर चुका है, ठीक है। When your income is being assessed and child benefit, child benefit, maintenance payment और maternity allowance payments will not be classed as income, तो इसमें मेंटेनेंस पेमेंट्स और मेटर्निटी अलाउंस जो है उनको इनकम के दर्जे में शामिल नहीं किया जाएगा। ये the amount you get will depend on your personal circumstances and income, ये अमाउंट जो आपको पे की जाएगी, ठीक है, वो दो तरह से, एक तो होगी आपकी, आपके जो पर्सनल सर्कमस्टेंसेस हैं उनको देखकर और दूसरी इनकम को। तो यहाँ पे इनकम का तो वो पहले ही कह रहा है अपार्ट फ्रॉम इनकम, इनकम के अलावा एक तो इनकम है, व्हाट एल्स इज कंसिडर्ड, दूसरी कौन सी चीज़ देखी जाती है when assessing how much child tax is paid, ठीक है। तो दूसरी चीज़ कौन सी है, वो फिर आपके <clears throat> पर्सनल सर्कमस्टेंसेस है। देख लें जी, उसने लिखा हुआ है पर्सनल सर्कमस्टेंसेस, पर्सनल सर्कमस्टेंसेस, वोकेबलरी को तगड़ा करें, ठीक है, फिर ही जाके कहीं आसानी होती है, ठीक है। तो जब आप इसको नहीं करेंगे तो फिर प्रॉब्लम जो है वो होती है, ठीक है जी। तो apart from income what else is considered when assessing how much, ठीक है। अब लास्ट है what are sure start maternity payments, ये जो श्योर स्टार्ट मेटर्निटी पेमेंट्स हैं ये क्या हैं, देखते हैं जी, ये भी देख लें। <clears throat> ये sure start maternity payments, if you get benefits of child tax credit because you are on a low income, जब आपकी लो इनकम है तो आपको बेनिफिट मिलता है चाइल्ड टैक्स क्रेडिट का, then you may be entitled to sure start maternity payment, तो आप श्योर स्टार्ट मेटर्निटी पेमेंट के भी अहल हो जाते हैं, ठीक है। These are individual grants है, ये श्योर मेटर्निटी पेमेंट्स क्या हैं, these are individual grants, ये इनफरादी ग्रांट्स होती हैं, पैसे होते हैं to help toward the cost of a new boy, new boy की कॉस्ट जो है उसके लिए हेल्प करने के लिए। तो ये जो है श्योर स्टार्ट मेटर्निटी पेमेंट्स क्या है, these are individual grants, ठीक है। तो ये ग्रांट्स होती हैं, आप इनको ग्रांट्स मेंशन कर दें, ये लें ग्रांट्स, ठीक है, ये ले लें। ये था हमारे पास आज maternity बेनिफिट जो अभी हमने पढ़ा, ठीक है, maternity बेनिफिट हमने पढ़ा। इससे पहले हमने COLLEGE PARKING POLICY पढ़ी है, ठीक है। कोशिश करता हूँ कि इंतहाई आसान अल्फाज में ये सारे के सारे आपके सामने पेश किए जाएं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।